जाप के राष्ट्री एधक्स पपु यादव के गिरफ्तारी के बाद राजनीती कुबाल है आप पार्टी के नेता बहलू परकास ने इस संदर्व में परतिक्रिया व्यक्त की है जाप के राष्ट्री एधक्स पपु यादव जी को उनके आवाज से गिरफ्तार कर लिया गया और उन्हें ठाने में रखा गया है मैं जाप का नेता नहीं हूँ बलकि आमादू पार्टी का विहार का प्रवक्ता हूँ लेकिन मैं नितीज जी से कहना चाता हूँ कि आपको क्या हो गया है आप भाजपा के गोद में बैटकर किस तरह किलकारिया क्यों भर रहा है क्या आप नहीं जानते हैं कि पप्को यादव दीन रात लोगों की सेवा में लगे हैं इसे प्रून पिड़ित लोगों की सेवा में लगे हैं उलके द्वारा ओक्सिजन उप्लब करा जा रहा है रेज्मिसीवर इंज्एक्सन उप्लब करा जा रहा है और पप्पू यादवजी आपके सरकारी अस्पतालों की कुभवस्था को लगतार उजागर कर रहे हैं अभी साथ मई को उन्होंने छपरा का दवरा किया था और छपरा के सांसद राजी परताव रूडी के अवास में उन्होंने 25 से ज़्यादा एंबुलेंस खड़ पाए उन्होंने उस पूरे मामले को जागर किया जिससे पूरी की पूरी भाजपा और डवल एंजिन की सरकार बिहार में जो चल रही है दवल एंजिन की सरकार बॉखला गए और आनन फानन में पप्पू यादो जी सरकार की नजरों में गड़ने लगे मानने मुखमिंत्री जी पता नहीं आपके सलाकार कोन है ग्राउंड वीपोर्ट आपको कितना देते हैं लेकिन आपके सरकार या अस्पतालों में हाहकार मचा हुआ है बेड में है ऑक्सिजन में है समसान में पटना के बुलवी खट में बास घाठ में मुक्टी धाम में लगतार लासों की कतार लगी है लेकिन आपका स्वास granane में स्वया हुआ है उधर गाया में कोरोना बचाप संबंधी गती विधियों के निरेक्षिन करने आज स्वरेंग विधायक पहुँचे उन्होंने चिक्रिसा केंदर की हालात पर चिंता जताई है तो पूछिये दे अखिर क्यों अतना लेखा पाते हैं वास्मिठल में करने चाहिए पर क्यों इस तरह से मैं कि दो नहीं हम सब्सक्राइब दिन हमार है हमेशा हम दूर रहे हैं क्यामानपुर घरिवियू कि आज यह वह जिरके जाय हुए है उधर गया के हिए कि दूसरे मामले में एक महिला ने नियाई की गुहर लगाई है उन्होंने संबंदित अधिकारी को आवेदन देकर कारवाई की मांग की है साम में जब हम उधर से आ रहे थे मुझे वो पाचांता था क्योंकि आप पहले गए थो उसके घर पैसा मांगने उसब दस मुर्बत लेकन सब सराव पी रहा था वो अपने घर से थोड़ा सा पहले जहां पर कचड़ा थे खा रहा है थोड़ा सा घर से उसके थोड़ा सा आगे प्रेल बेस ऐसा ही दर बुपरिय रहा था उसने मुझे देखा क्या नहीं मेरा भाई का ऊज़ों टेरा है वहां से आरह और थे साली उसने मुझे देखा 마지막 नहीं देखा मुझ पर्स में जो तोड़ा बग पैसा था वो चील लिया क्या लगता है कि यह पहले से तार्गेट के हुए था यह तो पता नहीं हो सकता है सुगा मेरे भाई के साथ जो बज़क हुआ था उसको ले करके कुछ किया होगा क्यों क्यों जानता है कि सब लोग इधर ही रहते हैं पोर्ब सांसर पकवोई आदव की गिर्भतारी के मामले को लेकर समस्तिफुळ में भी परतिकिया हुई है हारज जेडी के काज़करताओं ने परतिकिया व्यक्त करते हुए कहा है कि यह लोग तंतर की हथ्या है राश्टे जमत आदव, पपूज आदव की ग्रिफ्तारी की जिंदा करते हैं, यह सरकार हर मर्जे पर बीफ़ल है, सरकारी अस्पतालाओं में बेट की कमी है, औक्सीजन सिलिंडर का कला बजारी हो रहा है, दावा पर कला बजारी हो रहा है, स्वास दुवस्था बजहाल है, पपू जादव श्यवा कर देक ले उत्रेद हुए थे और श्यवा कर रहे थे और उनकी ग्रिफ्तारी लोगतंत की हत्या की प्रयाई है मानपता के खिलाफ है और आश्चे जंतादल निती सरकार की इस कदम की निंदा करती है धमां करती है कि पपू जादव को लिहा किया पूर्जनों का पैकेट भी यहां पर वितरिन किया रहे थे बताया जा रहा है कि कटरा परखन के धना और विसाथा पी एस सी कटरा गाईगाट बलोक के रामनगर में बोचहां बलोक के उनसर गाउं में भोजन का बितरिन किया गया दा पुलर्स पार्टी गायखाट एबम गायखाट समाजिक मंच की तरब से सोज सिंग के नेतिर्थ में या बितरन किया गया इस दोरान पार्टी एबम संगठन से जुरे हुए कई कार्ज करताओं की भी खास उपरसिती रहे उज़र समस्तिपुर में मचली मारने को लेकर हुई हिंसक बिवाद में कई लोग जख्मी हो गए खबर मिल रही है कि समस्तिपुर जिले की बिभूती पूर थाना च्षितर में मचली मारने को लेकर रंगदारी मांगने से संबंधित एक मामला सामने आया है इस बिवाद को लेकर हम हिंसक मारपीट की घटना हुई है जिसमें दर्जनों लोग जख्मी हो गए हैं घटना की जानकारी मिलने के बाद अस्थानिय थाने की पुलिस मौके पर पहुँची आवस्य कारवाई की परकिरिया सुरू कर दी गई है उदर मुझेफर पुर जिले के कट्रा परखन के धनावर पंचात में 45 पलेस आयूवर्ग के लोगों गाज टीका करन किया गया टीका करन अस्थल पर कोरोना जाज को लेकर अलग से कैम्प नहीं लगाये गये थे तिहारी से लोकडाउन नियमों की धजियां उड़ने से संबंधित एक तस्वीर सामने आई है कपरे सबजी और किराना समानों के दुकानों पर सुबह से ही 11 बजे तक लोगों की लगातर भीर उमर रही है और इसे दोरान लोकडाउन को लेकर लगाये गये नियमों की धजियां उड़ती रह रही है जिला परसासन के लाग परियास के बावजूद कुरोना महमारी की इस दोर में खुद की जान जोखिम में डालने वाले लोग दुसरे की जान से भी खिलबार कर रहे हैं जिसके कारण से सुबर 6 बजे से 11 बजे के बीच जिले के करीब सभी बजारों में सबजी, फल, दूद, किराना समानों एवं कपरों की दुकानों में खरीदारी को लेकर भारी संक्या में लोगों की भीर उमर रही है इसके कारण से कुरोना बीमारी संक्रमन के मामले में हर दिन बिर्धी होने की आसंका है। अगर लोग खुद से बचाब के लिए जागरुक नहीं हो सकेंगे और एधिकारियों की ततपरता नहीं दिखी तो यहां संक्रमन तेजी से फैलने की आसंका है। तरह भी गराहक निकलते रहे। आवस्यक परकिरियाओं के बाद हम मौल को सिल कर दिया गया है। अगर दिखारी के दवारा अभी COVID-19 को देखते हुए बिभिन तरह के प्रतिमंग करने के आदेश जारी किये है। जिस आदेश के तहस है कि किसी भी तरह का कपड़ा या अने दुकान नहीं खुले का। खुले वाले दुकानों का लिस्ट जारी है। इन तरह के दुकान खुले है। यह दुकान कपड़े का दुकान है और आदेश नहीं होने के बावजूद इनके द्वारा दुकान खुला गया। दुकान खुलने के बाद अभी आप लोगों के सामने ही वेक्टि वहां से निकले है। पादी बड़ी मात्रा में रहा कंदर बन जथे और इनके दुकान के साब अंदर है। कलबार के आदेश के अनुकार जो भी विजी संग्मत कारवाई होगी इनके किलाभ कारवाई की जाएगे। कितने संखिया में लोगों में से रहा हुआ है। कितने संखिया में लोगों में लोगों में लोगों में लोगों में से रहा हुआ है। द्वारा यहां चूरा मिठा दी का वितरन किया गया है। कि रात में लोगों सोय हुए थे। मॉर्णिंग सुवे साथ वजे हमें यहां से फून गया है। जो रात में बिजली को सरसट किसे आग लग जाने के कारण। इसी में खाना पिना सोते थे। बाकी लोगों का कोई कैसा हतास नहीं है। लेकिन इनका जो लगवग तरकीवन सतर पच्छतर हजार के आसपास के नुकसान हुआ है। चुलाई पासवान जी है। यह वार्ड नमबर दू में है। टिजन पासवान जी के घर से सटे हुए है। जनकारी मिलने के वाद हम आए। अपने अस्तर से जो भी है। साहब को भी हम फोन के द्वारा सुचना कर रहे हैं। जो तत्काल विवस्था है। चुरा मिठा बिस्कुट का हमने विवस्था आपने अस्तर से किया है। आगे अधिकारी से बात करके इनका जो बिवस्था बन पाएगा उसमें सही उख करेंगे। बताया गया कि लोकडाउन के नियमों का सक्ति से अनुपालन होना चाहिए ताकि कुरोना संक्रमन के बरते चैन को रोका जा सके। इसे दावरान एस सी टी की टीम ने लगातार लोगों में जगरुकता का अभ्यान चलाया। बताया गया कि बेवजह घरों से बाहर लोग नहीं निकलें